जिन छात्रों का लगभग चार साढ़े चार सौ छात्रों का जो निवेदन आया कि वर्तमान में फिर ये परिस्थितियाँ मेरे ये निकट पड़ जाएगा ये केंद्र, तो NTA के डीजी ने उसको भी आश्वस्त किया और कहा कि अच्छा है, हम जितनी सुविधाएँ अपने छात्रों को दे सकते हैं हम उन छात्रों को सुविधाएँ देंगे। केंद्र भी आ, मैं NTA को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि क्योंकि बहुत बड़ी व्यवस्था होती है और उन्होंने जो पीछे के समय में जो परीक्षा के केंद्र थे, जो JEE के थे, वो केवल 570 थे, इस समय बढ़ा करके उनको 660 कर दिया। ऐसे ही ये जो NEET के आप पहले 2546 केंद्र होते थे, उनको बढ़ा करके 3842 केंद्र कर दिया, ताकि ये जो छात्र है इसको ज़्यादा दूरी पर न रहना पड़े और इसके लिए बहुत व्यापक सुविधाएँ दी हैं। और इसमें भी एक अच्छी बात यह है कि 99% छात्रों को उनकी वरीयता के आधार पर उन्होंने जिस केंद्र को चाहा उन्हीं की वरीयता के आधार पर 99% छात्रों को उनका सेंटर मिला, जो परीक्षा का सेंटर है। इसलिए छात्र बहुत खुश है और मुझे ऐसा लगता है कि इस छात्र के लिए जो इसकी सुरक्षा है, इसलिए हमने गृह मंत्रालय ने हमको पहले ही अनुमति दी और जब सुप्रीम कोर्ट का ये हम निर्देश आया आ, तो उसके बाद बहुत तेज़ी से हमने स्वास्थ्य मंत्रालय और हमारा शिक्षा मंत्रालय ने आ, मिल करके जो NTA ने गाइडलाइन तैयार की। आ, मैं छात्रों को कहना चाहता हूँ और अभिभावकों से भी कहना चाहता हूँ कि आ, किसी भी राज्य का मुख्य सचिव, शिक्षा सचिव और स्वास्थ्य सचिव और गृह सचिव से लगातार लगातार NTA के डीजी पत्राचार भी कर रहे हैं, संवाद भी कर रहे हैं, बातचीत भी कर रहे हैं। और अभी तो स्वास्थ्य सचिव ने भी पूरे देश के शिक्षा सचिव और स्वास्थ्य सचिवों को और मुख्य सचिवों को पत्र जारी किया है। उनसे आग्रह किया कि किसी भी प्रकार की कोई उदासीनता न बरती जाए, छात्र का सुरक्षा हमारे लिए पहले है।